Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 30 August 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है समीर वी कामत। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि प्रतिष्ठित यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर था एंजेला मर्केल। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने किस राज्य में पैदल चलने वालों के लिए अटल ब्रिज का उद्घाटन किया है? करेक्ट आंसर है गुजरात। डिटेल्स देख लो। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में साबरमती नदी पर पैदल चलने वालों और साइकिल चालकों के लिए 300 मीटर लंबे अटल ब्रिज का उद्घाटन किया। अटल ब्रिज प्रसिद्ध पतंग उत्सव से प्रेरित डिजाइन के साथ साबरमती नदी के दो किनारों को जोड़ता है। पीएम मोदी ने खादी उत्सव कार्यक्रम से पुल का उद्घाटन किया। अटल ब्रिज करीब 300 मीटर लंबा और बीच में 14 मीटर चौड़ा है। बात करें यहाँ पर गुजरात की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है रानी की वाव, Champaner Pavagadh archaeological park. National parks में आता है Gir national park, blackbuck national park, marine national park. Gujarat की कैपिटल है गांधीनगर, गवर्नर है Acharya Devvrat, chief minister Bhupendra Patel. Next question देखो, भारत ने सेती नदी जल विद्युत परियोजना विकसित करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? करेक्ट आंसर है नेपाल। डिटेल्स देख लो। तो भारत नेपाल में पश्चिमी सेती जल विद्युत परियोजना और सेती नदी जल विद्युत परियोजना विकसित करेगा। सेती नदी पर दो परियोजना को विकसित करने के लिए नेपाल के निवेश बोर्ड और भारत के एनएचपीसी लिमिटेड के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। इन परियोजनाओं की कुल लागत लगभग 2.4 बिलियन डॉलर होने का अनुमान है। परियोजनाओं के परिणाम स्वरूप कुल 1200 मेगावाट का उत्पादन होगा। भारत को बिजली बेचकर नेपाल 2030 तक प्रतिवर्ष 31,000 करोड़ रुपए और 2045 तक प्रतिवर्ष 1 ट्रिलियन रुपए तक कमा सकता है। 2009 में चीनी कंपनियों ने परियोजना को विकसित करने के लिए नेपाल सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए और पीछे हट गए। नेक्स्ट देखो, परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी international day against nuclear test कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 29 August. डिटेल्स देख लो।
तो परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस का आयोजन प्रतिवर्ष 29 अगस्त को आयोजित किया जाता है। इस कार्यक्रम का आयोजन परमाणु हथियारों के परीक्षण के हानिकारक प्रभावों और ऐसे परीक्षणों को समाप्त करने के आवाहन के बारे में जागरूकता लाने के उद्देश्य से किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2 दिसंबर 2009 को परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस को अपनाया। नेक्स्ट देखो, किस कंपनी ने चाइल्ड सेफ्टी टूल किट और cyber security upskilling programme launch किया है? करेक्ट आंसर है गूगल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिटेल्स देख लो। तो गूगल ने चाइल्ड सेफ्टी टूल किट और cyber security upskilling programme launch किया है। गूगल का उद्देश्य साइबर खतरों के खिलाफ देश की बढ़ती डिजिटल अर्थव्यवस्था की सामूहिक क्षमता को मजबूत करना है। देश भर में लगभग एक लाख डेवलपर्स, आईटी और स्टार्टअप पेशेवरों के लिए एक साइबर सुरक्षा अपस्किलिंग कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। भारत में गूगल डॉट ओ आर जी से कुल दो मिलियन डॉलर यानी लगभग 16 करोड़ रुपए का पहला डिजिटल सुरक्षा केंद्रित अनुदान दिया जाएगा। नेक्स्ट देखो, तो पीएम मोदी 2 सितंबर 2022 को भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत डैश को कमीशन करेंगे। करेक्ट आंसर है विक्रांत। डिटेल्स देख लो। तो पीएम मोदी 2 सितंबर को देश के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत विक्रांत नौसेना को सौंपेंगे। प्रधानमंत्री कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के अंदर एक विशेष व्यवस्थित जगह पर भारतीय नौसेना में आधिकारिक तौर पर पोत को शामिल करेंगे, जिसने 20,000 करोड़ रुपए में युद्ध पोत का निर्माण किया है। भारतीय नौसेना के in house directorate of naval design D N D द्वारा डिजाइन किए गए और सी एस एल द्वारा निर्मित इस पोत का नाम उसके शानदार पूर्ववर्ती भारत के पहले एयरक्राफ्ट कैरियर के नाम पर रखा गया है, जिसने 1971 के भारत पाक युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस आईआईटी ने खोई यानी बगैस से जाइलिटोल नामक चीनी के विकल्प का उत्पादन किया है? करेक्ट आंसर है आईआईटी गुवाहाटी। डिटेल्स देख लो। तो हाल ही में आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं ने खोई से जाइलिटोल नामक एक सुरक्षित चीनी के विकल्प का उत्पादन करने के लिए एक अल्ट्रासाउंड सहायता फर्मेंटेशन यानी किण्वन विधि विकसित की है। खोई गन्ने की पेराई यानी शुगर केन क्रशिंग के बाद बचा हुआ अवशेष यानी रेजिड्यू होता है। जाइलिटोल पारंपरिक प्रक्रियाओं में लगभग 48 घंटे के मुकाबले किण्वन समय यानी फर्मेंटेशन टाइम को घटाकर 15 घंटे कर देता है और उत्पाद की उपज में लगभग 20% की वृद्धि करता है। नेक्स्ट देखो, महिला समानता दिवस 2022 यानी वुमेन्स इक्वालिटी डे 2022 की थीम क्या है? करेक्ट आंसर है gender equality today for a sustainable tomorrow. Details देख लो।
तो हर साल 26 अगस्त को महिला समानता दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद महिलाओं को समान अधिकार देना है, ताकि समाज के साथ ही देश और विश्व के निर्माण में वो अपना अधिकतम योगदान दे सके। 2022 के लिए थीम है gender equality today for sustainable tomorrow. Next question देखो, हाल ही में किस मंत्रालय ने देश भर के 26 स्कूलों में मीट द चैंपियन पहल का आयोजन किया है? इसका करेक्ट आंसर है युवा मामले और खेल मंत्रालय। डिटेल्स देख लो। तो युवा मामले और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर देश भर के 26 स्कूलों में मीट द चैंपियन पहल का आयोजन किया। मीट द चैंपियन एक अनूठा स्कूल विजिट अभियान है, जिसकी शुरुआत पिछले साल दिसंबर में ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा ने की थी। यह पिछले कुछ महीनों में देश के विभिन्न हिस्सों में पहुंच चुका है। स्कूल की यात्रा के दौरान चैंपियन एथलीट अपने अनुभव, जीवन के सबक और सही खाने के टिप्स साझा करते हैं और स्कूली बच्चों को समग्र रूप से प्रेरणादायक बढ़ावा देते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस यानी नेशनल स्पोर्ट्स डे भारत में हर साल 29 अगस्त को महान हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी ने किस राज्य में 10वें राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव अभ्यास सैरेक्स 2022 का आयोजन किया? इसका करेक्ट आंसर है तमिलनाडु। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी ने चेन्नई में 10वीं राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव अभ्यास सैरेक्स 22 आयोजित किया। इस अभ्यास में 16 भारतीय तटरक्षक जहाज और 7 विमानों ने भाग लिया। 16 देशों के प्रतिनिधियों ने अभ्यास का अवलोकन किया। यात्री जहाज स्वराज द्वीप, जिसका उपयोग चेन्नई पोर्ट ब्लेयर मार्ग पर किया जाता है, का उपयोग त्रस्त जहाज के रूप में किया गया। बात करें यहाँ पर तमिलनाडु की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है monuments at Mahabalipuram, Chola temples, Nilgiri mountain, railway line. National park में आता है Indira Gandhi national park, Mudumalai national park, Gulf Mannar marine national park. Tamil Nadu की कैपिटल है चेन्नई, गवर्नर है आर एन रवि, सीएम है एम के स्टालिन। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए, किस राज्य ने दही हांडी को एक साहसिक आधिकारिक खेल का दर्जा दिया है? करेक्ट आंसर है महाराष्ट्र। डिटेल्स देख लो। तो दही हांडी को महाराष्ट्र में एक खेल का दर्जा दिया गया है। इसे एक तरह का एडवेंचर स्पोर्ट्स माना जाएगा। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने विधानसभा में बताया कि दही हांडी में शामिल होने वाले गोविंदाओं को सरकारी योजनाओं का लाभ, सरकारी नौकरियों में पांच फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। यदि दही हांडी खेलते समय कोई दुर्घटना हो जाती है और ऐसी स्थिति में किसी गोविंदा की मृत्यु हो जाती है तो संबंधित गोविंदा के परिजनों को सहायता के रूप में 10 लाख रुपए की राशि दी जाएगी। दही हांडी भगवान श्री कृष्ण के जन्म जन्माष्टमी के अवसर पर मनाई जाती है। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की।
तो पेडेस्ट्रियंस के लिए अटल ब्रिज गुजरात में इनॉग्रेट किया गया। सेती रिवर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के लिए इंडिया ने नेपाल के साथ एमओयू साइन किया। International day against nuclear test 29 August को मनाया जाता है। चाइल्ड सेफ्टी टूल किट और cyber security upskilling programme Google ने लॉन्च किया। इंडिया के पहले indigenously built aircraft carrier Vikrant को 2 सितंबर 2022 को कमीशन किया जाएगा। आईआईटी गुवाहाटी ने safe sugar replacement xylitol produce किया। विमेंस इक्वालिटी डे 2022 के लिए थीम है gender equality today for a sustainable tomorrow. 26 स्कूलों में meet the champion initiative ministry of youth affairs and sports ने ऑर्गेनाइज की। आईसीजी ने सेरेक्स 22 का आयोजन तमिलनाडु में किया और महाराष्ट्र ने दही हांडी को एडवेंचर ऑफिशियल स्पोर्ट का दर्जा दिया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय लेखक ने अपनी पुस्तक फाइंडिंग द राह के लिए ब्रिटेन का जेम्स टेट ब्लैक पुरस्कार जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.